अस्सलामुअलैकुम, welcome to student tube. आज के इस लेक्चर में हम chapter number 5 factorization HCF and square root की exercise 5.14 का question find the square root of the following expression by division method जो है वो सॉल्व करेंगे। तो आज का क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बस थोड़ा सा लेंथी है। सबसे पहले हमने इसे एक बार इसी तरह से उतारना है और इसके बाद हम इस पर फार्मूला अप्लाई करेंगे। तो आप इसे एक बार इसी तरह से उतारिएगा और देन यहाँ पर फार्मूला अप्लाई होगा। दोनों पर तकरीबन एक ही फार्मूला अप्लाई हो जाएगा, a माइनस बी का whole square which is equal to A square minus two A B plus B square, ठीक है। सो यहाँ पर फार्मूला अप्लाई होगा तो ये हो गया x square minus two plus one upon x square. अब ए और बी इसलिए नहीं लिख रही क्योंकि जब देखें टू के साथ एक्स और वन अपॉन एक्स आएगा तो एक्स एक्स से कैंसिल हो जाएगा तो सिर्फ वन रह जाएगा, तो टू वन ज़ा टू इसी तरह से रहा, ठीक है। फिर यहाँ पर आ गया माइनस फोर एक्स, अब फिर से फोर मल्टीप्लाई हो रहा है तो minus minus plus four upon x और प्लस का फोर, ठीक है। अब इसी तरह नीचे भी y square minus two plus one upon y square, अब minus four y minus four upon y और प्लस का एट, ठीक है। अब यहाँ पर x और y को इसके डिसेंडिंग में कर देंगे, ठीक है। और साथ ही यहाँ पर देखें तो फोर ऊपर वाली जो एक्सप्रेशन है उसमें फोर में से टू माइनस होंगे यहाँ पर, ठीक है, और नीचे वाली में एट में से ये टू माइनस होंगे, ठीक है। तो ये सिक्स हो जाएगा और वो टू हो जाएगा। तो यहाँ पर फिर एक्सप्रेशन क्या बचेगी, x square minus four x plus two plus four upon x plus one upon x square, ठीक है। और वाई वाई स्क्वायर आ गया माइनस फोर वाई, फिर प्लस सिक्स, माइनस हुआ तो प्लस का सिक्स आ गया, फिर माइनस फोर अपॉन वाई और फिर plus one upon y square, ठीक है। तो ये हमारे पास जो एक्सप्रेशन है वो तैयार हो गई। अब हमने सिंपल ऊपर वाली एक्सप्रेशन का अलग डिवाइड करके निकालना है और नीचे वाली का अलग। अब यहाँ पर हम पहले निकालेंगे फॉर न्यूमरेटर, तो ऊपर क्या है हमारे पास वो लिख देंगे यहाँ पर। So x square minus four x plus two, फिर है फोर अपॉन एक्स और फिर plus one upon x square, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर है यहाँ पर तो एक्स आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। एक्स का स्क्वायर आ गया, एक्स यहाँ पर भी आ गया, माइनस होंगे तो ये तो हो गए टू एक्स और यहाँ पर ये कैंसिल हो गए, फोर एक्स उतरा प्लस का टू उतरा, ठीक है, और बीच में यहाँ पर है प्लस, ठीक है। अब फोर एक्स प्लस टू उतरा, यहाँ पर ये माइनस का है तो अब यहाँ पर माइनस के साथ वैल्यू लगेगी तो माइनस का टू लगेगा, तो टू टू ज़ा फोर एक्स हो गया, ये माइनस का तो ये प्लस में कैंसिल, और यहाँ पर टू टू ज़ा फोर हुआ प्लस का फोर, ठीक है, ये माइनस।
अब दो में से चार जाएंगे यानी कि हो जाएंगे माइनस टू, अब फिर plus four upon x plus one upon x square. तो यहाँ पर माइनस टू और माइनस टू हो जाएंगे प्लस, तो यहाँ पर टू एक्स माइनस फोर, अब यहाँ पर लगा देंगे हम माइनस वन अपॉन एक्स, तो जब हम माइनस वन अपॉन एक्स का स्क्वायर लेंगे तो हो जाएगा one upon x square plus, अब वन अपॉन एक्स को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो गया फोर अपॉन एक्स, और फिर इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये एक्स एक्स से कैंसिल और टू वन ज़ा टू माइनस का, ठीक है। तो ये कैंसिल, ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल, तो नीचे रह गया ज़ीरो। ऊपर क्या आ गया x minus two minus one upon x, ठीक है। तो इसका आंसर ये आ गया। अब डिनोमिनेटर का, फॉर डिनोमिनेटर इसे भी हम सेम इसी तरह से डिवाइड करेंगे। अब यहाँ पर जो एक्सप्रेशन है वो है y square minus four y plus six minus four upon y और plus one upon y square, ठीक है। तो पहले y आ गया, ऊपर भी y आ गया, y स्क्वायर हो गया, यहाँ पर भी y आया, तो ये हो गया टू वाई, ये कैंसिल हुआ, फिर आया minus four y plus six. अब यहाँ पर माइनस के साथ कौन सी वैल्यू लगेगी, टू, तो टू टू ज़ा फोर वाई और टू टू ज़ा फोर, ठीक है। तो ये हो गया प्लस में, ये माइनस में, तो माइनस का टू यहाँ भी आया, तो ये हो गया टू वाई माइनस फोर, ये कैंसिल हो गया, छः में से चार जाएंगे तो आ जाएगा टू। अब minus four upon y plus one upon y square, तो माइनस फोर, अब यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी प्लस आपका वन अपॉन वाई, तो अगर इसका स्क्वायर लेंगे तो आ जाएगा वन अपॉन वाई स्क्वायर, फिर प्लस फोर है। अब वन अपॉन वाई जब फोर से मल्टीप्लाई होगा तो फोर वन ज़ा फोर अपॉन वाई माइनस, और टू वाई जब वन अपॉन वाई से होगा तो वाई वाई से कैंसिल और आ गया टू वन ज़ा टू, तो साइन जो है वो चेंज हो जाएंगी, तो ये कैंसिल, ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल, नीचे कुछ भी नहीं बचा, ऊपर क्या आ गया y minus two plus one upon y. अब यहाँ पर चाहे तो स्क्वायर रूट ऑफ न्यूमरेटर और जो डिनोमिनेटर है इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं जिस तरह से अपॉन में दिया हुआ है ऊपर x minus two minus one upon x is numerator का आया है और डिनोमिनेटर का आया है y minus two plus one upon y, ठीक है, आंसर। तो ये था आज का क्वेश्चन। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे समझ आया होगा। मज़ीद क्वेश्चंस के लिए चैनल को कर दें Subscribe और साथ ही अपने classmates एंड फ्रेंड्स से शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।